हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज छत्तीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके क्वेश्चंस का उत्तर करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। तो इनका सवाल इस प्रकार है, ये जानना चाहती हैं इनकी, इनके जीवन में क्या सरकारी नौकरी की प्राप्ति होगी या यूँ ही ये प्रयास कर रही हैं। इनको इस विषय पर स्पष्टता से जानकारी चाहिए, तो मैं सारी जानकारी आपको दूँगा। दूसरी, क्या ये खुद का अपना घर कभी बना पाएँगी और आगे का जीवन कैसा रहेगा, हथेली पर क्या अच्छे खराब योग बन रहे हैं, क्या उसके फल आएँगे, उस विषय पर पूर्णतः चर्चा कर दीजिए। तो सारी जानकारी मिलेगा इस वीडियो के माध्यम से। तो मैं सब चीज़ पहली चीज़ बताना चाहूँगा आप लोगों को कि सरकारी नौकरी के प्राप्ति के योग क्या होते हैं, उसके बाद इसको थोड़ा सा क्लियर करके आपको समझाऊँगा। सर्वप्रथम क्या है ना, आपकी भाग्य रेखा जिस भी एज में आप हो उस एज में आपकी भाग्य रेखा होनी चाहिए प्रबल अवस्था में। दूसरी आपकी जीवन रेखा पे बनने वाली प्रोग्रेस लाइन जो कि एनर्जी इंडिकेट कर रही है। और तीसरी, अगर आपकी भाग्य रेखा जुपिटर तक चली जाए, यहाँ से क्लियर होके अगर जुपिटर तक चली जाए, उसके बाद आपकी एक सूर्य लाइन आप हथेली पे होना अति आवश्यक है। वो क्यों ज़रूरी है? क्योंकि ये आपकी डेडिकेशन को इंडिकेट करती है कि आप कितने ज़्यादा डेडिकेटेड हो किसी भी चीज़ के लिए, और किसी भी चीज़ में अगर आप मेहनत करोगे तभी तो आपको सफलता मिलेगी। तो सूर्य लाइन की भी अवस्था आपकी हथेली पे होनी अति आवश्यक है। पहला चीज़ मैंने क्या बताया कि आपकी फेट लाइन जुपिटर तक जाए, वो भी एक अच्छी स्थिति होती है। दूसरी, आपकी फेट लाइन क्लियर कट हो और सैटर्न तक भी जाए, वो भी एक अच्छी अवस्था होती है। तीसरी, आपकी जीवन रेखा क्लियर कट हो, उस पर बनने वाली कुछ अच्छी प्रोग्रेस रेखाएँ, वो भी एक अच्छे योग, वो भी एक अच्छी स्थिति होती है। और चौथी जो बेसिक है वो आपकी ग्रहों में स्ट्रेंथ, मूलतः आपके पाँच ग्रह अच्छे होने चाहिए आपके हथेली पर। ये कुछ नॉर्म्स हैं जो होने अति आवश्यक है। अब उसके बाद आती है कि गुरुजी मेरे हथेली पर तो ये सब चीज़ें हैं बट मैं नहीं कर पा रहा हूँ। उसके विषय में मैं एक चीज़ आपको समझाता हूँ कि आपकी हथेली पर सब कुछ है, लेकिन अगर आपकी सूर्य रेखा में डिस्ट्रैक्शन हो जाए, यहाँ पर बनने वाली रेखा को सूर्य रेखा कहते हैं, अगर उस रेखा में डिस्ट्रैक्शन हो जाए तो वो आपके कंसंट्रेशन लेवल को दर्शाती हैं या आपकी कंसंट्रेशन लेवल कैसी है। पहले तो अवस्था ये हो गई, दूसरी आपकी माइंड रेखा पर भी बनने वाली कुछ स्थितियाँ ऐसी होती हैं जो कि आपकी कंसंट्रेशन अवस्था को दर्शाती हैं। तो ये तीनों कुछ ऐसी अवस्थाएँ हैं जो कि आप कंसंट्रेट नहीं कर पाओगे, इस चीज़ को चीख चीख के इंडिकेट करती हैं। कभी-कभी क्या होता है ना, आपकी भाग्य इतनी ज़्यादा प्रबल हो जाती है ना कि आपको यूँ ही सरकारी जॉब मिल जाता है, आपके जीवन में यूँ ही स्टेबिलिटी आ जाती है क्योंकि आपकी भाग्य इतनी प्रबल है। और अगर आपकी भाग्य में थोड़ी सी भी डाउट रहेंगी ना तो कहीं ना कहीं मैं दूसरे तीसरे योग को देखूंगा। तो इस विषय को ज़्यादा कंफ्यूज ना करते हुए मैं आपको क्लियर रूप से समझाता हूँ कि इस हथेली पर सरकारी जॉब के योग हैं, लेकिन एक दो प्रॉब्लम भी है कि सन रेखा में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस है। इसमें क्या है ना, कि सर लाइन पूर्ण अवस्था में नहीं है, डेवलप कर रही है, तो बन रही है, तो क्या व्यक्ति मेहनत करता है या जिस भी इंसान पे ऐसे योग डेवलप करते हैं, जिस भी इंसान की हथेली पर वो मेहनत करता है, लेकिन मेहनत बहुत सही डायरेक्शन में नहीं कर पाता, मतलब सही तरीके से कंसंट्रेट होके उसको नहीं कर पाता, जिसकी वजह से उसको कहीं ना कहीं परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो मैं इसके लिए एक उपाय दूंगा। दूसरा चीज़ मैं बताना चाहूँगा आपको कि आपकी हथेली पर सारे योग हैं जो मैंने अभी बताया। क्योंकि कुछ लोग इस कन्फ्यूज़न में ज़रूर होंगे कि गुरुजी ये बताएं कि मतलब मेरी हथेली पर तो सारे योग हैं, बट मैंने किया क्यों नहीं। तो मैं एक चीज़ बताता हूँ कि आपने कोई एग्ज़ाम दिया, उसमें एग्ज़ाम देने वालों की संख्या को आप देखो और मेहनत करने वालों की भी संख्या को देखो। मान लो सौ सीट है, सौ बच्चे ने बहुत मेहनत कर दिया और उसके भाग्य भी फेवरेबल हैं और आप उस एक सौ पाँच बच्चों में आ रहे हो, तो कहाँ से आपका होगा? तो कहीं ना कहीं आपको मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा। तो लक तो फैक्टर है ही, अगर योग है तभी तो मैं कह रहा हूँ कि योग है, अदरवाइज़ मैं कहता ही नहीं, मैं तो सीधा बोल देता बेकार में आप ट्राई कर रहे हो, सीधी सीधी बात है। योग इस हथेली पर भी है, आपको मैं दिखाऊं तो भाग्य रेखा के जुपिटर तक जाने वाली व्यवस्था, दूसरी इनकी जीवन रेखा प्रबल, छत्तीसवें साल की आयु इनकी चल रही है, इनकी अभी प्रगति पर है, वहाँ से इनकी जीवन रेखा अच्छी खासी स्मूथ अमाउंट में है। हाँ, एक चौंतीसवें पैंतीसवें में एक राहु लाइन का कट था, लेकिन फिर छत्तीसवें साल से स्मूथ हुई है, वहीं पर कुछ बनने वाली आगे प्रोग्रेस लाइनें। उसके बाद बुध फिंगर की बहुत प्रधानता होती है, वो इनके अच्छे अमाउंट में मैं देख पा रहा हूँ। उसके बाद सूर्य लेकर डेवलपिंग स्टेज में और ग्रहों में स्ट्रेंथ अच्छी खासी है। तो ये सारी अवस्थाएं ये भी डिनोट कर रही हैं कि आपका जॉब होगा, लेकिन आपको मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा। कर्म प्रधान होता है और यहाँ पर क्यों प्रधान होता है, इसको मैं एक चीज़ आपको बहुत सिंपल वे में अर्लियर मैं समझाया कि वही देखो कि आपका कंपटीशन किसके साथ है। हो सकता है उसका भाग्य आपसे अच्छा हो या ना हो, तो चीज़ें डेफिनेट नहीं होती। अगर आप मेहनत करोगे ना तो आप उस लेवल पे आ जाओगी कि आपको उसका सफलता मिलनी ही मिलनी है। नहीं तो बात वही है ना कि ईश्वर तो सबको भाग्य दिए हैं, सबको फेट दिए हैं, लेकिन जो ज़्यादा मेहनत कर लेता है उसका जीवन पर स्मूथनेस जल्दी आ जाती है। लेकिन योग है तो प्राप्ति ज़रूर होगी, लेकिन क्या है ना, मुझे क्या था, आप सिंपल समझो, मुझे क्या परेशानी थी। अगर मैं क्लियर रूप से यही बोल देता अरे जाइए आपका तो हो ही जाएगा, कोई दिक्कत था, कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन मैं आप लोगों को सही जानकारी देना चाहता हूँ, इसलिए मैं इतना समझा रहा हूँ, इतना चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ कि आप समझो और मेहनत का क्या इंपॉर्टेंस है आपके जीवन में, उस चीज़ को भी आप समझो। मैं वैसा एस्ट्रोलॉजर नहीं हूँ कि आपको भाग्य के भरोसे बैठा दूंगा, मैं सच्चाई बताऊंगा और सच्चाई से रूबरू कराऊंगा। किसी किसी की हथेली ऐसी होती है ना कि वो लोग कम भी मेहनत करते हैं ज़्यादा फल मिलता है, उस विषय पर भी मैं चर्चा करता हूँ। लेकिन कुछ कुछ हथेली क्या होती है जिस पर को मेहनत करना पड़ता है, उस विषय पर भी मैं चर्चा करता हूँ। और तीसरी क्या होती है ना कि आपको दोनों चीज़ संतुलित वे में करना पड़ता है, कुछ चीज़ें ज़्यादा कुछ कम। तो वही वाली बात आ रही है ना कि इनकी हथेली पर वही चीज़ें बनी हुई है कि योग है, सब चीज़ है, लेकिन अगर नहीं होगा तो इनके गलती की वजह से तो हो नहीं होगा। तो आप आग लगा लो कि आपकी हथेली पर सरकारी जॉब प्राप्ति के योग निसंदेह है, आपको जॉब की प्राप्ति होगी। करना क्या है, आपको जी जान लगा के बहुत ज़्यादा मेहनत करना है, समझ पा रहे हैं। ये था इनका पहला क्वेश्चन। दूसरा था प्रॉपर्टी। देखो क्या है ना, छत्तीसवें वर्ष के बाद आपकी प्रॉपर्टी के योग डेवलप कर रहे हैं, तो ये मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग ही होते हैं। अच्छे अमाउंट में मंगल की प्रधानता अच्छी हथेली पर है, तो मेरे समझ से आपकी प्रॉपर्टी हो जानी चाहिए पैंतालीसवें वर्ष तक। और इस समय ये एक्टिवेशन होता है, वो डिपेंड करता है कि आपकी, आपके खुद के तो नहीं है ना, आपके हस्बैंड का भी हथेली होगा, वहाँ से भी चीज़ें क्लियर होंगी, कैसे होंगी नहीं होंगी, लेकिन मूलतः आपकी छत्तीसवें के बाद आपकी डेवलप है और ये आपको सफलता ज़रूर देगी आपकी प्रॉपर्टी के सुख के मामले में। उसके बाद इनका और भी जो भी क्वेश्चंस है, मैं इनकी हथेली का एनालिसिस करता हूँ, वहाँ से सारी बातें क्लियर हो जानी है। तो अब मैं इस वीडियो को, इस वीडियो में कुछ ऐसी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जो कि नोट करने वाली चीज़ें हैं। इस थंब को आप देख लें, कितनी मतलब छोटी आपको फील होगी, थोड़ी मोटी छोटी चपटी। तो जब ऐसा कुछ थंब प्रतीत हो ना, तो ये थंब अच्छा नहीं माना जाता। ये क्यों नहीं माना जाता? ये एक दोषपूर्ण अवस्था है थंब की। इसमें क्या होता है, इसमें प्रेडिक्शन जो होते हैं या फिर जो इसके इफेक्ट आते हैं इसके, ये बहुत ही ख़राब आते हैं। इस ऐसे थंब वाले जातकों को गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है। अगर मंगल की अप्रधानता हो जाए हथेली पर, बृहस्पति की साथ साथ ऐसा थंब हो जाए, तो ऐसे लोग निश्चित खूनी होते हैं, निश्चित। लेकिन इस हथेली पर ऐसा कुछ नहीं है, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। इसका क्या साइड इफेक्ट आपको होगा, आपको गुस्सा कंट्रोल से बाहर आएगा। क्योंकि माइंड रेखा प्रबल है, बुध फिंगर लंबी है, बुध की माउंट में प्रबलता है, ग्रहों में अच्छी खासी स्ट्रेंथ है, तो क्या होगा ना कि ऐसे लोग कंट्रोल कर लेंगे, बट इनको गुस्सा अलग ही लेवल का होता है, इन लोगों का नेक्स्ट लेवल का होता है। और सबसे बड़ी बात मैं एक चीज़ आपको बताऊं कि इन लोगों का नेचर कैसा होगा। ये थंब हो गया, इनको गुस्सा आ गया, समझदार हैं, मन में रख लें उस बात को, और कहीं ना कहीं ये हमेशा चाहेंगे कि उसका मैं बदला लूँ। इससे क्या होगा ना, एक साइड इफेक्ट मैं आपको बता रहा हूँ, इससे आप कंसंट्रेशन में आपको प्रॉब्लम आएगी। प्रॉब्लम कैसे आएगी? आपने वो जो चीज़ अपने दिल में रखी है, गुस्से से ही रखी, ईगो हर्ट की प्रॉब्लम से ही रखी, वो चीज़ें आपके दिल में हमेशा जब आप पढ़ने बैठोगे या कुछ करने बैठोगे ना, वो आपको परेशान करते रहेंगे, तो आपके कंसंट्रेशन लेवल में प्रॉब्लम क्रिएट कर देंगी। आपको शांति प्रदान नहीं करेगी ये, आपको परेशानी प्रदान करेगी ये। तो इसके लिए मैं एक रेमेडी दूंगा आपको, वो करना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। फिर देखो इनके हथेली पर ये वाली पोर्शन, यवाकृति सपोर्ट मिल जाना है, लेकिन कभी-कभी नहीं भी मिलेगा। डिज़ायर्स की लाइनें हैं तो व्यक्ति डिज़ायरेबल होता है। और उसके बाद क्या लॉजिकल पोर्शन इनका बहुत ही अच्छा अमाउंट में है, तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा लॉजिकल होता है। ये चीज़ें तो मैं देख पा रहा हूँ, इन लोग मेंटली मेहनत कर सकते हैं। फिर देखो इनके हथेली पर जुपिटर, जुपिटर फिंगर ये है, इनकी छोटी रह रही है और इनका शन फिंगर बड़ा रह रहा है, तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती और साथ साथ हिम्मती, नो डाउट। मेहनती इसलिए मैंने बोला सैटर्न की पोर्शन यहाँ से दबी हुई है, और हिम्मती इसलिए बोला क्योंकि सूर्य फिंगर का लेंथ काफ़ी स्ट्रॉन्ग। उसके बाद बुध फिंगर लंबी, कम्युनिकेशन स्किल में तो कोई जवाब नहीं। अगर आपकी बुध फिंगर प्रधान हो जाए और साथ साथ आपकी चंद्रमा की अवस्था अच्छी हो जाए, आपसे बात में वार्तालाप में कोई नहीं जीत सकता, लिख के मैं देता हूँ। आप हमेशा सब पे हावी रहोगे, आपकी इतनी परफेक्ट और इतनी खतरनाक आपकी कम्युनिकेशन स्किल रहेगी।
उसके बाद देखो तो कुछ खड़ी लाइनें मैं दिखाऊं इनकी हथेली पर। ये व्यक्ति, ये ऐसे व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा अच्छे स्वभाव के होते हैं, दूसरे के प्रति अच्छी भावना रहती है और कभी किसी का बुरा नहीं कर सकते। ये खुद ठगा जाते हैं बट दूसरे को ये ठग नहीं सकते। पहला पूर्वा स्ट्रांग है तो क्या है ना, इसमें सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको बताऊं तो ऐसे लोग का प्रारंभिक जीवन थोड़ा तकलीफ दे रहता है जीवन रेखा की स्थिति को देखने के बाद, लेकिन क्या है ना, धीरे धीरे इनके जीवन में उन्नति ही करते हुए ये नजर आते हैं। समझदारी के लूप तो मैं ज़रूरत से ज़्यादा अच्छा देख पा रहा हूँ, ज़रूरत से ज़्यादा। इसलिए मैंने ये बात कही कि चंद्रमा प्रधान अवस्था में साथ साथ बुध फिंगर की हाइट अच्छी है तो फिर आप इनसे वार्तालाप में नहीं जीत पाओगे। समझदारी, लॉजिकल सब कुछ है, सब चीज़ को अच्छे से समझते हैं ऐसे लोग, बहुत बढ़िया, बहुत ज़बरदस्त। फिर देखो बृहस्पति में हल्का सा दबाव है, ये इसके लिए उपाय करने की आवश्यकता है, ये थोड़ा आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। पारिवारिक समस्याएं और कहीं ना कहीं अनसेटिस्फैक्शन या फिर हो सकता है दाम्पत्य जीवन के सुख में कोई ना कोई समस्याओं का सामना करना पड़े आपको। गुरु वाले का फॉर्मेशन है, थोड़ी नेगेटिविटी को दूर करेगा, धार्मिक आस्था रहेगी निसंदेह, नॉर्मल स्तर का वैल्यू मान सम्मान मिल जाएगा जीवन में। यहाँ से उबार है, यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनत, यहाँ से उबार है तो वेट गेन कर सकती हैं। और मैं कहूँगा कि आप एक्सरसाइज करो, लेकिन सैटर्न के लास्ट पीरियड में कुछ अच्छे योग भी बन रहे हैं जो कि दूर की यात्राएं, फॉरेन की यात्राएं, साथ साथ धन लाभ की स्थिति को दिखा रही हैं। और सबसे बड़ी बात है जीवन का लास्ट पीरियड आपका सुख में बीतना, ये आपकी हथेली के माध्यम से बखूबी मैं देख पा रहा हूँ। फिर देखो इनके हथेली पे शन बुध के पोर्शन अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा समझदार होते हैं ऐसे लोग। महिलाओं के हथेली पे बन जाए तो घर को चलाने वाली, घर को संभालने वाली होती हैं। दो खड़ी लाइनें, कम्युनिकेशन स्किल वाइज कोई जवाब नहीं, नेम फेम का इनको चाह होगा कि मैं नेम फेम कमाऊं अपने जीवन में। पैतृक संपत्ति की तरफ से एक लाइन आ रही है, नॉर्मल स्तर के का पैतृक संपत्ति का साथ मिल जाना, लेकिन कभी मिला कभी नहीं भी मिला, ये भी स्थितियाँ हैं। लेकिन सन माउंट पे एक बहुत ही अच्छा ट्रायंगल नुमा आकृति फील हो रहा हूँ। इवन एक प्रॉपर्टी के योग भी डेवलप कर रहे हैं। ये अगर स्ट्रेंथ वाली बनती है तो आप प्रॉपर्टी बना पाओगे, अथॉरिटी पोस्ट की प्राप्ति होगी और आपके चालीसवें वर्षों के बाद आप, आप जो भी कार्य करोगे उसको अपर लेवल पर ले जा पाओगी, कुछ बिजनेस स्टैब्लिश कर पाओगी और चीज़ें आपके जीवन में सुगठित रूप से होते हुए नजर आएंगी। फिर देखो इनके दिल पे मंगल की प्रधानता मैं अच्छी देख पा रहा हूँ। एनर्जी वाइज नो डाउट बहुत ही बेहतरीन। ऐसे लोग की एनर्जी का कोई जवाब नहीं होता, प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होती है, रोगों से लड़ने की क्षमता बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। सबसे बड़ी बात है आयु, दीर्घायु, स्वस्थ जीवन व्यतीत करते हैं। बहुत ही कम समय में ऐसे लोग बीमार पड़ते हैं और अगर बुध की रेखाओं की स्थिति की वजह से अगर बीमार पड़ते भी हैं तो जल्दी ठीक हो जाते हैं। और मंगल की अवस्था अच्छी हो तो क्या है ना, घर वकर, घर मकान, वाहन, इन सब का सुख इनको मिल पाता है। चंद्रमा प्रबल है, शांति प्रिय व्यक्ति होंगे, शांति रहेगा इनके माइंड में, कितनी बड़ी भी प्रॉब्लम आ जाए जीवन में, ऐसे लोग शांत रहने का सदैव कोशिश करते हैं, कोशिश करते हैं मेरे द्वारा किसी को कोई डिस्ट्रैक्शन ना हो। और चंद्रमा की प्रधानता अच्छी है तो खाने पीने के शौकीन होंगे। और सबसे बड़ी बात है अगर ऐसे लोग पानी का व्यापार करें या पानी से जुड़ा हुआ कार्य करें तो अच्छा रहता है। और विदेश से कहीं ना कहीं एक बार संबंध इन लोगों को आता ही आता है। केतु माउंट पे टूटा टूटा फिश की फॉर्मेशन है तो क्या है ना, ये आकस्मिक धन लाभ होते होते रह जाएगा। जब टूटा बन जाना तो आपको दिखेगा कि वहाँ से पैसे आएंगे, बट जब आने की बारी आएगी ना तो वो आएंगे नहीं, वही मिस हो जाएंगे। कब आएंगे, कैसे आएंगे, आप कन्फ्यूजन में चले जाओगे कि मेरे पास आएंगे भी कि नहीं। तो ये एक प्रॉब्लम वाली अवस्था है कि दिखता है वो चीज़ें, मिलता नहीं है।
पैसे के रिगार्डिंग। लेकिन ये अगर बनती है तो आकस्मिक धन लाभ की स्थिति दर्शाएगी। शुक्र की प्रधानता अच्छी है, हाँ फैमिली टेंशन की तो लाइन है, लेकिन शुक्र प्रबल है, पर्सनैलिटी वाइज ऐसे लोग अच्छे होते हैं, मनी की लाइन है, पैसे मैनेज करने में ठीक होते हैं। इन लोगों की लाइफ में कितना बड़ा भी प्रॉब्लम आ जाए ना, एक तो मैं बहुत बड़ी चीज़ बता रहा हूँ आपको, इन लोग का जीवन स्मूथली ही करता है, काम में कभी कोई रुकावट नहीं होता, बेसिक नीड्स की पूर्ति में कोई दिक्कत वाला साम नहीं होता। मंगल प्रधान है तो वही बात एनर्जी की सूचक है। और दूसरी चीज़ क्या है ना कि ऐसे लोग अगर चाहें कोशिश करें तो पुलिस लाइन में या फिर प्रशासनिक विभाग की सेवा में ऐसे लोग जा सकते हैं। फिजिकल एबिलिटी अच्छी होती है, योद्धा की तरह कार्य करते हैं। जीवन रेखा प्रबल है, बहुत बहुत बढ़िया। तो आयु निसंदेह सेवेंटी फाइव ईयर प्लस, ये तो मैं देख पा रहा हूँ। दूसरी चीज़ें क्या है ना, कुछ फेजेस में कंटिन्यू बेसिस पर इनके राहु लाइन का कट था, एक सत्ताईस में अट्ठाईस में था, तकरीबन एक चौंतीस में था। फिर इनकी जो लाइफ लाइन है ना वो स्मूथ हुई है, उसके बाद से इनके लाइफ लाइन पर डिस्ट्रैक्शन नहीं है। अगर देखो तो कुछ प्रोग्रेस लाइन भी है, तकरीबन इनका अड़तीसवें से एक्टिवेट है और ये आगे कंटिन्यू बेसिस पे चल रही है। तो मेरे समझ से अगर आप प्रयास करोगे ना, ये दोनों स्थिति जो बन रही है, पहली ये और दूसरी मल्टी सिटी के योग, तो आपको प्रॉपर्टी तो दिलवाएगी, लेकिन जब पैसे नहीं आएंगे तो प्रॉपर्टी कहाँ से बनेंगे? तो पैसे भी आएंगे, प्रॉपर्टी भी होना होगा, जॉब होने के भी चांसेस है। अगर नहीं होता है तो आपकी कमी से, याद रखना इस चीज़ को। तो मेहनत कर लो इस वीडियो को देख के जितना हो सके। आगे भी कंटिन्यू बेसिस पे प्रोग्रेस लाइन बनना, तो जीवन की स्मूथनेस तो दिख रही है हमें, और चौंतीसवें वर्ष के बाद तो स्मूथ थी और आगे अब कुछ करेंगी तो और ज़्यादा स्मूथ हो जाएंगी। फिर देखो इनकी माइंड रेखा बहुत प्रबल, बहुत स्ट्रांग। जब इतना दूर माइंड रेखा चल जाए ना, ये एक दुष्पूर्ण वाली अवस्था भी है, अति सभी जगह वर्जित है। तो कोई भी अति अगर होता है ना वो प्रॉब्लम करता है। क्या है ना कि इतनी कॉन्फिडेंट हो जाएंगी या फिर इनको लगेगा मेरे से सब कुछ हो जाएगा, वही इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। ये सब कुछ सोच लेंगे। और ऐसे इंसान में एक सबसे बड़ी मैं कमजोरी आपको बताऊँ, ऐसे लोग क्या है ना कि ये समझ जाएंगे मुझे ये करना है, चलो मैं ये करती हूँ, चलो मैं से ये हो जाएगा, और उस चीज़ को इतना डिस्कस करके ये कॉन्फिडेंट इतने हो जाएंगे हो जाएंगे ना कि फिर उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएंगे, सोच के ही रह जाएंगे। तो फिर वो इमेजनरी लाइफ वाली प्रॉब्लम आ जाती है। और क्या है ना, थोड़ा सा ये लोग कॉन्फिडेंस में गलती करते हैं, तो मैं चाहूँगा थोड़ा सा आप सोच समझ के चीज़ों को करें। बाद बाकी आप दिमाग की बहुत तेज़ हो, दिमाग में तो कहीं कोई समस्याएं नहीं है, और दिल के भी काफ़ी स्ट्रांग हो, शनि तक गई है पैसे कमाने की तो बहुत चाह है आपको, और बैलेंसिंग डिस्टेंस तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो क्या है ना, बैलेंस पर्सनैलिटी तो है ही, लेकिन एक कमी है, इसको आपको सुधारने की आवश्यकता। स्टार्टिंग फेज से फेट लाइन का साथ था, लेकिन थोड़ी मोटी अवस्था में तो बहुत ज़्यादा नहीं मिला होगा, बट मिला तो होगा ही, फेट लाइन तो है और अच्छी अमाउंट में है। और स्टार्टिंग फेज से ये थी, अभी इनकी जो एज चल रही है ना, यहाँ पर से थोड़ी सी धूमिल अवस्था है, लेकिन फिर ये तकरीबन अड़तीसवें वर्ष से एक्टिवेट है थर्टी एट ईयर से, और आगे कंटिन्यू बेसिस पर चली है और बृहस्पति तक गई है। तो ये सरकारी क्षेत्र से लाभ तो कराती ही कराती है। एक तो थंब वाली वो स्थिति होगी, दूसरी आपकी देखो यहाँ पर ये इरिटेशन वाली लाइन, इंसान जल्दी परेशान हो जाता है, जल्दी इरिटेट हो जाता है, वो थोड़ा सा आप कंट्रोल करें, इसका मैं रेमेडी दूंगा। बाद बाकी प्रॉपर्टी के अच्छे योग डेवलप कर रहे हैं और शूट लाइन के साथ है, शूट लाइन भी डेवलप कर रही है। अगर ये डेवलपिंग स्टेज में आती तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाली है, बहुत ज़्यादा।
फिर देखो कुछ बुध रेखा कटी कटी हल्की फुल्की पेट की समस्याएं या लोअर बैक पेन की समस्याएं परेशान कर सकती हैं, तो क्या है ना प्रॉपर केयर करने की आवश्यकता। लेकिन बाद बाकी मंगल की अवस्था अच्छी है तो फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन थोड़ी थोड़े अमाउंट में रह सकती है। मनी ट्रायंगल है तो पैसे जमा करने की टेंडेंसी रहती है, बट पैसे खर्च भी होंगे क्योंकि यहाँ से गैप है, तो वही वाली बात है ना कि कितना जमा करोगी वो खर्च तो हो ही जाने हैं। अगर ये प्रॉपर बनती तो पैसे जमा होते, चूँकि धन भंडार भी है ऐसे लोग के पास, ये तो मैं गारंटी कहता हूँ कि कुछ भी हो जाए इन लोग के पास पैसा तो कुछ आपको मिल ही जाएगा, लेकिन खर्च की भी स्थिति उसी अमाउंट में फिलहाल है ना, तो फिर दिक्कत होगी जमा करने में। लेकिन लेकिन समझदारी इतनी अच्छी है ना कि ये लोग खुद पे ही खर्च करते हैं, फालतू का खर्च नहीं करते। तो ये था इनके हथेली का विश्लेषण पूर्णता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करते, कमेंट करते, शेयर करते, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हो तो हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।